हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और आप सबका स्वागत है मेरी किचन में। आज हम बनाएंगे टमाटर की खट्टी मीठी चटनी। बहुत ही टेस्टी होती है ये चटनी, आपको भी बहुत पसंद आएगी। चलिए फटाफट देख लेते हैं कैसे बनानी है। मैंने इंडक्शन पर फ्राई पैन बिठाया है, हीट चालू है। थोड़ा सा तेल डालेंगे, बहुत ज़्यादा तेल डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा ही तेल डालेंगे। और तेल हल्का गर्म होने के बाद मैं डाल दे रही हूँ हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम जीरे और हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम सरसों। इसके साथ साथ हम डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून सौंफ। आपको अगर सौंफ ज़्यादा पसंद हो तो हाफ़ टी स्पून तक डाल सकते हैं। साथ साथ हम डाल देंगे दो से तीन तेज़ पत्ते और डालेंगे तीन से चार सूखी लाल मिर्च। सभी मसालों को अच्छे से थोड़ी देर के लिए भून लेना है। आप देख सकते हैं ऑलरेडी कलर चेंज हो चुका है। अभी हम इसके अंदर डाल देंगे हाफ टी स्पून बारीक कटा लहसुन। लहसुन को हल्का सा लाल करके भून लेना है। लहसुन को ज़्यादा डार्क ना करें, हल्का सा ही लाल करके भून ले। आप देख सकते हैं लहसुन का कलर हल्का सा लाल हो चुका है। अभी हम डाल देंगे टमाटर। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम टमाटर को थोड़ा रफली चॉप करके रखा है, बहुत बारीक नहीं काटा है। आप चाहे तो बारीक भी काट सकते हैं। मैंने रफली इसलिए काटा है कि मुझे पूरा गलाना नहीं है टमाटर को। अगर मैं बहुत बारीक काटती तो ये बिल्कुल गल जाता, उसको रोक नहीं पाते। अभी हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, बहुत ही थोड़ा सा डालेंगे, मतलब कि वन फोर्थ टी स्पून जितना नमक डालेंगे। क्योंकि हम खट्टी मीठी चटनी करने वाले हैं तो मीठा को थोड़ा सा एनहांस करने के लिए हमें नमक डालना है। नमक का स्वाद ज़्यादा लाना नहीं है। थोड़ा सा नमक डाल के हम अच्छे से चला देंगे और ढक ढक कर पकाएंगे। तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारे मनपसंद टमाटर गल नहीं जाता। आपको जितना गलाना है उतना गला ले। आप देख सकते हैं यहाँ पर टमाटर काफ़ी गल चुका है, मुझे और गलाना नहीं है, काफ़ी गल चुका है और थोड़ा-थोड़ा क्रंच बाकी है, इतना सा मैं रहने दूँगी। और अभी मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी इमली। ये फ्रेश इमली है पेड़ की, आप चाहे तो इमली का पल्प भी यूज़ कर सकते हैं। इमली को अच्छे से मिला देंगे। अगर आप इमली का पल्प यूज़ कर रहे हैं तो दो टेबल चम्मच इमली का गाढ़ा पल्प यूज़ कीजिए। आप देख सकते हैं टमाटर में काफ़ी क्रंच बाकी है मेरा, मुझे ऐसा ही चाहिए, मुझे बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, वैसा मुझे अच्छा नहीं लगता है। तो मैं यहाँ पर शक्कर डाल दूँगी। अगर आपको पूरा गलाना है तो आप पूरा गला लीजिए, उसके बाद शक्कर डालें। शक्कर डालने के बाद टमाटर और गलता नहीं है, उतना ही रहता है। तो जितना गलाना है शक्कर डालने से पहले ही गला लीजिए। मैंने हीट को बराबर मीडियम ही रखा है और अभी शक्कर डाल के अच्छे से मिला के थोड़ी देर के लिए फिर से ढक देंगे ताकि शक्कर अच्छे से गल जाए। और जब तक शक्कर गल रहा है तब तक हीट को बिल्कुल लो कर देंगे।
ये देखिए हमारे यहाँ शक्कर बहुत अच्छे से गल चुका है और चटनी काफ़ी पतली हो चुकी है। अभी आप कितनी देर तक कुक करना चाहते हैं वो डिपेंड करता है कि आपको कितनी पतली या कितनी गाढ़ी चटनी चाहिए। अगर आपको थोड़ी सी पतली चटनी चाहिए तो आप यहाँ पर स्टॉप करें, और अगर आपको थोड़ी सी गाढ़ी चाहिए और थोड़ी देर कुक कर ले खोला बिना ढके, तो आपकी चटनी और थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। मैं और थोड़ी सी गाढ़ी करने वाली हूँ, तो मैं थोड़ी देर के लिए रखूँगी। और अभी हमें ऐसे ही छोड़ना नहीं है, लगातार चलाते रहना है ताकि शक्कर जो कैरामल जैसा हो चुका है ये नीचे से जले ना। आप देख सकते हैं हमारी चटनी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है और इससे ज़्यादा गाढ़ी हम नहीं करेंगे। अभी हम हीट को बंद कर देंगे और चटनी को सर्व करेंगे। देखिए दोस्तों, दिखने में कितना बढ़िया दिख रही है, खाने में भी ये बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी। चलिए दोस्तों, आज के लिए यहाँ तक ही, मिलती हूँ अगली वीडियो में। तब तक के लिए सेफ रहे, स्वस्थ रहे और खाते रहे। Bye bye.